dadi maa ke gharelu nuskhe टिप्स। गेहूं अगर तेज पत्ते डालकर रखोगे गेहूं में तो गेहूं में कीड़े नहीं लगेंगे, यानी कि घुन नहीं लगेगा। नंबर दो, पराठे बनाते वक्त अगर आप एक उबला हुआ आलू आटे में मिला देंगे तो इससे आपका पराठा बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनेगा। मिर्च को ख़राब होने से बचाने के लिए आप उसमें थोड़ी सी हींग रख सकते हैं। ऐसा करने से आपकी मिर्च लंबे समय तक ख़राब नहीं होगी। वही हरी मिर्च के डंठल तोड़कर फ्रिज में आप रख दें तो बहुत समय तक फ्रेश रहेगी। नंबर तीन, रात को गुनगुने दूध में हल्दी डालकर पीने से कैंसर से बचा जा सकता है। मुलेठी का चूर्ण पान के पत्तों में लगाकर खाने से बैठा हुआ गला सही हो जाता है। खाली पेट सूखी मेथी का पाउडर खाने से घुटनों का दर्द दूर हो जाता है। जुकाम होने पर गर्म पानी में सेंधा नमक मिलाकर पीने से पाँच दिन में चार पाँच बार पाँच बार पिए, इससे आपको बहुत आराम मिलेगा। आम पन्ना बनाते समय उसमें तीन चम्मच अदरक का जूस मिला दें। ऐसा करने से आम पन्ना बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनता है और ज़्यादा फ़ायदा करेगा। नींबू का अचार ख़राब ना हो, ख़राब होने लगे तो उसमें थोड़ा सा सिरका डालकर आँच कम आंच पर पका लें, आपका अचार लंबे समय तक चलेगा। अगर आप लोगों को मेरा वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आता है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना नेक्स्ट वीडियो के लिए। बहुत ही बहुत ही अच्छे अच्छे टिप्स आप लोगों के लिए लेकर आऊँगी जो आपके बहुत काम आएंगे। मिलती है नेक्स्ट वीडियो में।